Hello my dear students, welcome, स्वागत है आज के इस मोटिवेशनल वीडियो में। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है जो बच्चा बोर्ड की परीक्षा देने वाला है, ठीक है। आज की इस वीडियो में अगर आप 10th और 12th का एग्ज़ाम देने वाले हैं, बोर्ड का एग्ज़ाम देने वाले हैं, तो आज हम आपको बताएंगे जो टॉपर स्टूडेंट्स होते हैं, जी हाँ, जो प्रीवियस ईयर्स के टॉपर स्टूडेंट्स हैं, उनका जो TimeTable है, मतलब सुबह से शाम तक वो कब, कितना देर, कौन-कौन सा सब्जेक्ट, किस टॉपिक पे वो पढ़ते हैं, सुबह कितना बजे उठते हैं, ये इस वीडियो में आज हम बताने वाले हैं। मैं RAHUL SIR आप सभी बच्चों का Dream Classes में स्वागत करता हूं। जल्दी से वीडियो को लाइक करिए और चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। लिखा हुआ है स्क्रीन के ऊपर कि जानिए जो स्टूडेंट टॉपर बनते हैं, बोर्ड की परीक्षा में टॉप करते हैं, उनका सही TimeTable क्या है, वह सुबह कितने बजे उठते हैं, रात में कितने बजे सोते हैं और वो कैसे 95, 94% लाकर बोर्ड परीक्षा में स्टेट टॉपर, डिस्ट्रिक्ट टॉपर बनते हैं। तो ये एक मोटिवेशनल वीडियो है, हर बच्चा को ये देखना अनिवार्य है। एक भी सेकंड के लिए इस वीडियो को स्किप नहीं करिएगा। आज हम आपको बहुत बेहतरीन, जी हाँ, बहुत बेहतरीन एडवाइस देने वाले हैं, आपको मोटिवेट करने वाले हैं कि सुबह से शाम तक, रात तक टॉपर की जो, टॉपर का जो TimeTable है, जैसा कि स्क्रीन के ऊपर चल रहा है कि टॉपर का सुबह से रात तक का TimeTable क्या है, ठीक है। आप भी अपना TimeTable सेट कर सकते हैं और ये एक बेहतरीन वीडियो है। लाइक का बटन दबाइए, अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और काफ़ी सारी चीज़ें आपको यहाँ से सीखने को मिलेगा। जैसा कि लिखा हुआ है कि टॉपर बनने से कोई भी नहीं रुक सकता, आप भी अपना TimeTable यही कर लो। अगर आप इसी TimeTable के हिसाब से अपनी पढ़ाई करेंगे तो सच कह रहे हैं हम, आपको टॉपर बनने से कोई नहीं रुक सकता। सबसे पहला सवाल कि सर अगर मैं टॉपर बनना चाहता हूं, या जो बच्चा टॉपर बन चुका है उससे आपने पूछा तो उसने अपने उठने का सही समय क्या बताया। बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं, रात में लेट से सोते हैं, ठीक है, और सुबह लेट से उठते हैं। This is a very bad habit. तो मैं आपको बताने वाला हूं कि टॉपर का जो सबसे उठने का जो सबसे राइट टाइम है, जैसा कि स्क्रीन के ऊपर लिख रहा है कि सुबह 4 बजे। जी हाँ, टॉपर जो है, अगर आप टॉपर बनना चाहते हैं तो अपनी एक गलती सुधार लीजिए। आप सुबह कितने बजे उठिए? 4 बजे। बहुत सारे स्टूडेंट्स क्या करते हैं, रात में 12-1 बजे तक पढ़ते हैं, सुबह 9 बजे तक सोते हैं। वो, वो जो है वो बहुत ही गलत हैबिट है, बहुत ही गलत आदत है। अगर आप टॉपर बनना चाहते हैं तो सुबह 4 बजे उठिए और सुबह 4 बजे से लेकर 7 बजे तक कंटिन्यू 3 घंटे रिवीजन करिए, चीज़ों को रटिए, चीज़ों को पढ़िए, ना कि लिखिए, पढ़िए। क्या करिए? पढ़िए। मैंने टॉपर से पूछा बच्चा आप कितने बजे उठते हो, तो बोला सर रात में तो सवेरे सो जाते हैं। मैंने बोला सवेरे क्यों, लेट तक पढ़ो, 1-2 बजे तक। तो बोला नहीं सर सुबह फिर बहुत दिक्कत होती है। इसलिए टॉपर की जो सबसे बड़ी निशानी है, अपनी इस गलती को, अपनी इस गलती को ख़त्म करिए, रात में लेट से सोने वाला गलती ख़त्म करिए और सुबह सवेरे उठने वाली जो आदत है वो डालिए। टॉपर की सबसे बड़ी निशानी है। फिर हमने लिखा कि टॉपर जो है वो सुबह चार से सात पढ़ते हैं, उसके बाद सात बजे से दस बजे तक अपना रोजाना कार्यों को संपन्न कर लेते हैं। मतलब जो भी खाना पीना नाश्ता जो भी है, फ्रेश होना, स्नान करना, जो भी है दैनिक जीवन में जो कार्य होते हैं वो टॉपर कितने बजे से करते हैं? सात से दस। और आप क्या करते हो? आप आठ बजे सो के उठते हो। तो क्या कभी टॉपर बन पाओगे? आप खुद सोच के देखो कि जो चीज़ टॉपर, आप सोए रहते हो और उतने देर में टॉपर वो अपना सारा काम कर जाते हैं और आप आठ बजे सो के उठते हो। तो this is a very bad habit. अगर आपको लगता है कि आप अच्छे मार्क्स ला सकते हैं बोर्ड के एग्जाम में, आई I T JEE crack कर सकते हैं, नीट की तैयारी करना चाहते हैं, टॉपर बनना चाहते हैं, तो क्या टॉपर आठ बजे सोकर उठते हैं? वेरी बैड हैबिट। तो मैं आपको सबसे पहला सजेशन दूंगा सुबह चार से सात, क्योंकि बैकग्राउंड नॉइज़ जो होती है वो बहुत कम होती है। मुझे भी काफ़ी एक्सपीरियंस है, मैं राहुल सर आपको एकदम मोटिवेट कर रहा हूँ कि अगर आप बोर्ड की परीक्षा में बेहतरीन बेहतरीन मार्क्स लाना चाहते हैं तो सुबह कितने बजे उठिए? रोज़ाना चार बजे उठने की कोशिश करिए। बहुत सारे बच्चे बोलते हैं कि जिस दिन एग्जाम आएगा ना उसके पंद्रह दिन पहले से रोज़ सुबह चार बजे उठेंगे। अरे तब क्या कर पड़ो कर पाओगे? अब चिड़िया चुग गई खेत, अब पछताने से क्या फ़ायदा, ठीक है। अब क्या हुआ कि दोपहर में दस बजे से, देखिए मैं स्क्रीन पे लिख रहा हूँ कि दोपहर में दस बजे से एक बजे तक, यानी सुबह दस बजे से दोपहर एक बजे तक लगातार मैथ्स का सॉल्यूशन करो। यानी इस टाइम जो है ये बैकग्राउंड नॉइज़ यहाँ पे बहुत ज़्यादा रहता है और बैकग्राउंड नॉइज़ ज़्यादा रहता है, आपको रटने वाली चीज़ें आपके माइंड में जाएगा नहीं। तो करना क्या है, तो अब आप क्या करो कि आप जो है, ठीक है, मैथ्स बनाओ सुबह सुबह दस से एक, साढ़े बारह, एक, दो, जितना हो सके, जितना पॉसिबल उसके आप दस से बारह घंटा का शेड्यूल बनाओ, ठीक है। यानी जो Toppers होते हैं वो सुबह सुबह चार से सात रटते हैं और रटने के बाद दस से एक, देखिए जो चीज़ें मैं दे रहा हूँ ये काफ़ी लंबा एक्सपीरियंस है मेरा, यूं ही मैं ऐसे ही स्क्रीन पे नहीं लिख रहा हूँ, इतना खतरनाक, इतना मोटिवेशनल वीडियो मैं आपके लिए नहीं बना रहा हूँ। मैं चाहता हूँ कि हमारे बच्चे इस वीडियो को शेयर करें, लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों तक पहुँचाएँ, क्योंकि ये वीडियो वायरल होनी चाहिए। क्योंकि अगर ये वीडियो वायरल नहीं हुआ तो इस तरह की मोटिवेशनल वीडियो मैं दोबारा कभी नहीं बनाऊंगा, ये राहुल सर का वादा है, ठीक है। तो दोपहर दस बजे से एक बजे तक, यानी सुबह दस बजे से एक बजे तक लगातार मैथ्स का सॉल्यूशन करिए, लाइक करिए वीडियो को, शेयर करिए। ये कम से कम दो सौ से तीन सौ दोस्तों के पास ये वीडियो जाना चाहिए आपके थ्रू। हर एक स्टूडेंट्स इस वीडियो को शेयर करेगा। आप चाहते हैं कि राहुल सर आपको और भी मोटिवेशनल वीडियो बनाए तो इस पर आपको अपना फीडबैक दिखाना होगा, ठीक है। ये मैंने पहला मोटिवेशनल वीडियो बनाया। फिर मैंने लिखा है कि दोपहर एक बजे से शाम चार बजे तक मनोरंजन करें। मनोरंजन, मनोरंजन का मतलब क्या? लाइफ में मनोरंजन होना भी बहुत ज़रूरी है। जैसे गेम्स के लिए टीवी देखो, ठीक है, कभी मन करे तो क्रिकेट वगैरह खेल लिया करो जाकर शाम में, कभी अभी अभी जैसे मानकर चलो मोबाइल लो, गेम वगैरह खेलो, ठीक है, ज़्यादा नहीं, एक लिमिट से एक दो घंटा प्रतिदिन, क्योंकि इससे जो है वो माइंड फ्रेश रहता है, चीज़ें जो है आपके माइंड में अच्छे ढंग से जो है वो एक्टिवेट होती है, ठीक है। तो मनोरंजन करना ये सबसे बड़ा पार्ट है हमारी पूरी पूरी लाइफ का, इसको बिल्कुल इग्नोर ना करें। तो मनोरंजन करना सबसे बेहतरीन चीज़, सिंपल है, सुबह चार से सात क्लास करो, सात से दस अपने जो भी रोज़ाना कार्य है उसको करो। फिर 10 से 1 2 बजे तक कंटिन्यू पढ़ाई करो, मैथ्स के सॉल्यूशन करो, और 2 से 4 5 बजे तक कंटिन्यू अपने जो है और गेम्स वगैरह खेलो, क्रिकेट खेलो, जो आपको सही लगता है आप उस चीज़ में अपनी पढ़ाई को करो, ठीक है। आपको ज़्यादा दिक्कत हो रहा है तो आप हमारे Learning App को इंस्टॉल करिए, वहाँ पे क्यूज वगैरह हो रहा है। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने Learning App का लिंक डाल दिया है, तो आप हमारे Dream Classes का Learning App को इंस्टॉल कर सकते हैं, प्ले स्टोर से भी सर्च करिए, ठीक है। और आप हमें टेलीग्राम पे फॉलो करिए, टेलीग्राम में सर्च करिए Dream Classes, हमारा चैनल है, वहाँ पर जाइए, वहाँ पर भी रोज़ाना क्यूज होता है। इस खाली टाइम में 1 से 4 के टाइम में क्यूज़ वगैरह करिए, ठीक है। तो बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो आपको टॉपर बनाने में, टॉपर बनने में बहुत मदद देगी। ये सारे TimeTable मैंने टॉपर से, मैंने टॉपर से फेस टू फेस बात करके आपके लिए मैंने ये बनाया। फिर मैंने लिखा कि शाम के समय आप ग्रुप बनाकर रोज़ाना ऑब्जेक्टिव और क्यूजेस करवाओ, ठीक है। मैंने एक टॉपर से पूछा, बच्चा आप ऑब्जेक्टिव पर कैसे कवर करते हो? तो उसने बोला सर हम 8-10 दोस्त मिलकर क्या करते हैं ना, शाम में क्यूज करते हैं। मैंने बोला वो कैसे? तो बोला एक लाइब्रेरी जैसा बना लेते हैं, 10-12 लोग बैठते हैं एक साथ और आपस में एक दूसरे से क्वेश्चंस पूछते हैं, ऑब्जेक्टिव के, किसी दिन ऑब्जेक्टिव के, किसी दिन प्रीवियस ईयर्स को उठाकर लाते हैं। तो मैंने बोला अच्छा ये सही है। तो मैंने उससे पूछा टाइम क्या है बाबू? तो उसने बोला सर शाम में 4 से 6, 5 से 7, कोई भी टाइम, ठीक है, 5 से 7 ही रख लीजिए। तो इस टाइम जो है आप एक ग्रुप बनाइए 5-10 लोगों का, ज़्यादा लोगों का नहीं, कचड़ों को मत रखिए। कचड़ा मतलब जो बच्चा पढ़ने में फोकस नहीं कर रहा है, जो आपका दोस्त पढ़ने में फोकस नहीं कर रहा है, एकदम उसका सोच कहीं और है, ठीक है, वो इधर उधर दिमाग लगा रहा है, ठीक है, क्या आज ये करना है, आज वो करना है, ये कर, उसको ग्रुप में मत रखा करिए। जब भी दोस्ती बनाइए तो ऐसे लोगों से दोस्ती बनाइए जो आपसे बढ़िया हो, आपसे जो है वो बेहतरीन हो, अपने से कमज़ोर लोगों से दोस्ती ना बनाए। हाँ, अगर वो पढ़ना चाहे, उसके अंदर पढ़ने की जिज्ञासा हो तब बनाइए, कोई दिक्कत नहीं है। अगर आपको 10वीं 12वीं की बोर्ड परीक्षा की तैयारी करनी हो या नोट्स चाहिए तो ये आपको हमारा, आप हमारे व्हाट्सअप नंबर पे संपर्क कर सके, नोट्स का डेमो ले सकते हैं, ये हमारा व्हाट्सअप नंबर है, ठीक है। तो पढ़ाई के साथ साथ आपको नोट्स की भी ज़रूरत पड़ती होगी, हम लोग अपने हाथों से लिखते हैं नोट्स, ठीक है, तो आप एक बार व्हाट्सअप करिएगा। फिर मैंने बताया कि रात में जो टॉपर होते हैं ना, रात में, अब एक सवाल है कि सर रात में टॉपर क्या करते हैं, सवेरे सोते हैं या लेट से सोते हैं? तो हमने लिखा कि रात में जो टॉपर है वो मात्र 9 से 11 पढ़ते हैं, 2 घंटा, और 11 बजे के बाद वो कोशिश करते हैं कि बहुत जल्द हम सो जाएं, क्योंकि जब तक आप जल्द सोइएगा नहीं, आप जल्द उठिएगा नहीं, तो जब जल्द उठिएगा नहीं तो फिर पढ़ाई आपकी हो नहीं पाएगी सुबह, और सुबह नहीं हो पाएगी तो जो, जो सो, सॉरी, जो सुबह का जो शेड्यूल है वो ख़राब हो जाएगा। तो इसलिए जो टॉपर होते हैं वो बहुत जल्द, तो ये पूरा शेड्यूल मैंने आपको बता दिया, सुबह 4 बजे से रात के 11 बजे तक, 4 से 7 3 घंटा, 10 से 1 3 3 6 घंटा, 6 2 8 11 12 घंटे का। यहाँ देखिए डाउनलोड करें प्ले स्टोर से Dream Classes का Learning App. तो मैंने टॉपर का कितना टाइम बताया जी, सुबह 4 से 7, 10 से एक, तीन तीन छः, चार से या पाँच से सात, छः दो आठ, आठ और इधर दो घंटा, दस घंटे का मैंने शेड्यूल बनाया। दस घंटे पढ़कर आप बोर्ड में टॉपर बन सकते हैं। ये हमारा हेल्पलाइन नंबर है। And thanks for watching this video. हमारे Dream Classes को सब्सक्राइब जरूर करिएगा, आपको बहुत बेहतर साबित होगा। आपकी पढ़ाई को लेकर हमारी Dream Classes बिल्कुल एक बहुत अच्छी टीम साबित होगी। और अगर ये वीडियो अच्छा लगा तो शेयर ज़रूर करिएगा अपने दोस्तों के साथ। Okay my dear students, share करिएगा आज की इस वीडियो को, बहुत बेहतरीन वीडियो है आपके लिए ये।